नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस नए वीडियो में। तो आज के वीडियो में हमारे पास है ये bharatking का 100 वाट का PA amplifier और हम आज इसको खोल के देखने वाले हैं कि इसके इंटरनल पार्ट की क्वालिटी कैसी है। तो कुछ ऐसा सा है ये bharatking का amplifier. इसकी पूरी साउंड टेस्टिंग के साथ आपको वीडियो हमारे चैनल पे मिल जाएगी। सामने से अगर हम देखें तो इसमें सारी इधर वॉल्यूम लगी हुई है, नीचे ब्लूटूथ पैनल है और यहाँ पे ऑक्स यूएसबी को सेलेक्ट करने के लिए एक बटन मिलता है और इधर एलईडी इंडिकेटर है और नीचे यहाँ पे पावर के लिए स्विच दिया गया है। पीछे से अगर हम इस amplifier को देखें तो पीछे तरफ हमें यहाँ 12 वोल्ट डीसी कनेक्ट करने के लिए यहाँ पे दो कनेक्टर मिल जाता है। उसके बाद एसी से चलाने के लिए इसको यहाँ पे 220 वोल्ट का ये पावर कॉर्ड है और यहाँ पे स्पीकर चलाने के लिए स्पीकर टर्मिनल है। और इसके अगर राइट में देखें तो यहाँ पे हम इसे हॉर्न यूनिट वगैरह भी चला सकते हैं और यहाँ पे ऑक्स वगैरह से इनपुट दे सकते हैं। तो चलिए अब मैं इस amplifier को खोलने के लिए इसके लगे हुए सारे स्क्रू को खोल देता हूँ। तो फाइनली अब मैंने इसके सारे स्क्रू खोल दिए हैं। टोटल इसमें 10 स्क्रू लगे हुए थे। चलिए अब इसके ऊपर लगे हुए कवर को हटाते हैं। तो कुछ ऐसा सा बैक पैनल है, ये काफ़ी मजबूत है ये। और अगर पहली नज़र में देखें तो सबसे पहले यहाँ पे हमें दो ट्रांसफार्मर दिखता है और साथ ही एक छोटा सा यहाँ पे भी एक ट्रांसफार्मर है। और ये एक प्रीएम्प सेक्शन है माइक के लिए और बेस ट्रेबल के लिए। और यहाँ पे एक पावर सप्लाई का सेक्शन है। और यहाँ पे अगर हम देखें तो ये ब्लूटूथ पैनल को चलाने के लिए 7805 लगाया हुआ है। पास से अगर हम देखें तो इसमें दो ट्रांसफार्मर इसलिए लगा है क्योंकि ये एक PA amplifier है। ये जो आप पहला ट्रांसफार्मर देख रहे हैं ये मेन पावर सप्लाई वाला ट्रांसफार्मर है, जिससे इस पूरे amplifier को पावर मिलेगी। और ये जो दूसरा ट्रांसफार्मर आप देख रहे हैं ये आउटपुट के लिए है, आउटपुट ट्रांसफार्मर है। इस तरह के amplifier में ये आउटपुट ट्रांसफार्मर की ज़रूरत इसलिए पड़ती है क्योंकि इससे हम हॉर्न यूनिट भी चलाते हैं और साथ ही स्पीकर भी चलाते हैं, जिसके लिए एक आउटपुट ट्रांसफार्मर की ज़रूरत पड़ती है। बाकी इसमें जो यहाँ के कैपेसिटर लगे हुए हैं ये 35 वोल्ट सैंतालीस सौ माइक्रोफैरेड के हैं। और इस ट्रांसफार्मर की जो आउटपुट वोल्टेज है वो पंद्रह जीरो पंद्रह है। इधर पंद्रह, बीच में जीरो और साइड वाला भी पंद्रह है। अगर फ्रंट साइड से हम इस amplifier को देखते हैं तो वो कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे टोटल चार माइक है और चारों माइक के लिए अलग-अलग ऊपर यहाँ पे वॉल्यूम कंट्रोल मिलता है। और ये जो आप तीन देख रहे हैं ये मेन वॉल्यूम के लिए और बेस ट्रेबल के लिए वॉल्यूम कंट्रोल है। और यहाँ पे ये ब्लूटूथ कार्ड लगा हुआ है, नॉर्मल वाला है ये ब्लूटूथ कार्ड, जो मार्केट में आसानी से सौ दो सौ रुपये का मिल जाता है। तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो amplifier की क्वालिटी तो काफ़ी अच्छी बनाई गई है। साथ ही मैं आपको यहाँ पे जो ये transistor लगे हैं इसका भी नंबर मैं आपको दिखाता हूँ। तो आपको अगर मैं इसकी नंबर दिखाने की कोशिश करूँ तो मैं एक बार जूम कर लेता हूँ। तो वीडियो में तो सही से दिख नहीं पा रहा है, लेकिन मैं आपको इसका नंबर बता देता हूँ। ये तोशिबा का two S C five one nine eight transistor है। और मैं आपको बता दूँ इस transistor का एक पेयर यानी कि दो transistor मिलके कुल 50 से लेके 80 वाट तक का आउटपुट हमें दे देते हैं।
इसलिए ये amplifier टोटल 100 वाट का है। तो यही थी ओवरऑल इस पूरे amplifier की कहानी और इसके अंदर में क्या क्या लगा है वो भी मैंने आपको दिखा दिया। और मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और यूट्यूब पर ऐसी वीडियोस देखने को ज़्यादातर नहीं मिलती है, तो इसी वजह से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मैं मिलता हूँ आपसे एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।